DDGS को लेके जितनी भी मिसकंसेप्शंस हैं, जितनी भी गलत फहमियाँ हैं हमारे माइंड में, केस में बड़ी उल्ली होती है, हम dairy sector में यूज़ नहीं कर सकते, वो सारी चीज़ें मैं डिस्कस करूँगा और कितने कितने लेवल पे हम यूज़ कर सकते हैं अपने dairy sector में और कितना ज़्यादा फ़ायदा ले सकते हैं इससे, वही चीज़ें हम डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। आज ये पाँच दस मिनट की वीडियो में आपको मैं प्रॉपरली क्लैरिटी दे दूंगा कि DDGS कितनी फायदेमंद है हमारे इंडियन farmers के लिए, राइट। तो इसका मैं डोसेज भी आपको डिस्कस करूंगा, कैसे हम यूज कर सकते हैं वो भी डिस्कस करूंगा। तो DDGS है डिस्टिलर ड्राइड ग्रेन सॉल्युबल। अब एक प्रोसेस होता है जिसमें क्या होता है कि दाने से हम एथेनॉल को प्रोड्यूस करते हैं। एक साइकिल होता है जिसमें काफ़ी प्रोसेसेस होती हैं, मैं स्किप करूंगा। सिंपल आप देख लो कि एक दाने से हम एक एथेनॉल प्रोड्यूस कर रहे हैं। एथेनॉल यानी कि सिंपल भाषा में शराब। अब इसको शराब को उस सेंस में मत लेना जैसे आजकल नॉर्मल गाड़ियां चल रही हैं डीजल पेट्रोल इलेक्ट्रिक से, आगे फ्यूचर में इसी एथेनॉल से गाड़ियां भी चलेंगी। अब आपको पता ही है कि एथेनॉल जो है थोड़ी सी इन्वायरमेंटल फ्रेंडली है, मतलब इसका इतने कार्बन फुटप्रिंट है नहीं, तो ये आने वाले टाइम में एथेनॉल की प्रोडक्शन बहुत बढ़ने वाली है क्योंकि हमें एनवायरनमेंट सेफ चाहिए। अगर एथेनॉल की प्रोडक्शन बढ़ेगी तो मतलब यही भी है जिस दाने से ये शुरू होगा प्रोसेस एथेनॉल का, वो दाने की प्रोडक्शन भी बढ़ेगी। अब नॉर्मली क्या होता था कि मोलासिस से, सीरा से ये हम यूज़ करते थे और इससे एथेनॉल निकलता था। फिर हम चावलों से, गेहूं से यूज़ करके एथेनॉल प्रोड्यूस कर रहे थे, राइट। अब लेकिन जो नया कंसेप्ट आ गया वो आ गया है कि मक्के को हम यूज़ करेंगे और उससे एथेनॉल प्रोड्यूस आएगी। और जितने भी एक्सपेरिमेंट हुए ना, तो मक्का सबसे बेस्ट निकला। मक्के का बेनिफिट ये है कि मक्के में एक तो पानी बड़ा कम लगता है और जो भी सीज़न हो, रबी खरीफ समर सीज़न हो, सभी सीज़न में मक्का हो जाएगा। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात है कि जैसे गेहूं हो गया, चावल हो गया, चलो ये तो इंसानों के लिए ह्यूमन कंजप्शन के लिए चाहिए, तो मक्के का इतना कंपटीशन है नहीं इससे, तो मक्के की प्रोडक्शन को सरकार भी बड़ा प्रमोट कर रही है। इनफैक्ट सरकार ने तो बड़े प्राइवेट ये फर्मेंटेशन चैम्बर्स लगा दिए हैं जिससे हम सिर्फ मक्के को यूज़ करके एथेनॉल का प्रोडक्शन कर सकते हैं। मक्के से जो DDGS निकल के आएगी ना, वो न्यूट्रिशनली भी बहुत अच्छी होगी इन कंपैरिजन गेहूं और चावलों से और मोलासिस से, राइट। अब DDGS एक कोई इंग्रेडिएंट नहीं है, DDGS हम किसी भी ग्रेन से बना सकते हैं, लेकिन मक्के वाली बेस्ट साबित हुई। अब अमेरिका में पिछले 25 से 30 सालों से मक्के वाली DDGS एनिमल की, पशुओं की फीड में यूज की जा रही है विदाउट कोई साइड इफेक्ट के, राइट। तो वही कंसेप्ट अब इंडियंस ने अपनाना है कि मक्के वाली अगर हम DDGS यूज कर रहे हैं तो उसके बहुत सारे फायदे होंगे हमारे डेयरी इंडस्ट्री को। अब इसके प्रोफाइलिंग की बात करें तो इसको प्रोटीन भी अराउंड थर्टी परसेंट होती है, फाइबर भी इसमें दस से पंद्रह परसेंट होता है, फैट भी इनफैक्ट इसमें दस से बारह परसेंट होती है, ऐश भी इसमें अराउंड पाँच से छः परसेंट होती है। तो अगर प्रोफाइलिंग देखें ना अप्रॉक्सीमेट की, तो वो भी इसकी बहुत बेहतरीन है। अगर इसका कंपटीशन देखा जाए किस खल से, तो सबसे बेहतर खल हमारी सोयाबीन ही है, राइट। तो उससे अगर देखा जाए तो उससे ये सस्ती भी पड़ेगी और न्यूट्रिशनली बेटर भी होगी। DDGS की क्वालिटी हम नॉर्मली मॉर्फोलॉजिकली देख के ही, मतलब उसके कलर से देख सकते हैं। अगर DDGS कोई डार्क कलर की है ना, तो वो DDGS अच्छी नहीं है। अगर वो लाइट येलो गोल्डन कलर की है तो वो बेस्ट क्वालिटी की है। सबसे पहले जो दिक्कतें आ रही थी ना DDGS की, वो इसलिए आ रही थी कि इसमें मॉइस्चर कंटेंट बड़ा हो रहा है। लेकिन अब DDGS जो आ रही है वो ड्राइड फॉर्म में आ रही है, सूखी फॉर्म में आ रही है, जिसमें मॉइस्चर लेवल उतना ही होगा जिसमें हम जैसे हम नॉर्मली बाकी इंग्रेडिएंट्स में देखते हैं, मतलब 10 से 12 परसेंट मॉइस्चर होगा, बाकी सारा ड्राई मैटर होगा। अगर मॉइस्चर ही नहीं होगा तो अफ्लाटॉक्सिन होने की दिक्कतें आएंगी नहीं। अब DDGS की कुछ और बातें हैं जो इसको बहुत प्रीमियम बनाती हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यह है कि जो इसमें प्रोटीन कंटेंट है ना, बेशक इसमें 30% प्रोटीन कंटेंट है, लेकिन जो इसमें जो प्रोटीन कंटेंट है वो मोस्टली किस फॉर्म में है, र्यूमन अनडिग्रेडेबल प्रोटीन। मतलब वो र्यूमन में जाके डिग्रेड नहीं होगी, वो प्रॉपरली यूज होगी आगे जाके अंतड़ियों में, इंटेस्टाइन्स में। सो ये इसका सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। सेकंड इंपॉर्टेंट पैरामीटर है कि इसमें मिथ्योनिन, जो एक लिमिटिंग अमाइनो एसिड है, जो मैंने अपनी पहली वीडियो में डिस्कस किया कि कुछ लिमिटिंग अमाइनो एसिड्स होते हैं डेयरी फार्मिंग में, तो मिथ्योनिन इसमें अच्छी मात्रा में होता है। थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें है कि इसमें फॉस्फोरस की मात्रा बड़ी अच्छी होती है, राइट। तो फॉस्फोरस को अगर हम कंसेप्ट में देखें, कभी कंसेप्शन के या किसी नॉर्मल ओवरऑल किसी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स में, तो फॉस्फोरस बहुत इन्वॉल्व होता है और फॉस्फोरस भी इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में होता है। और लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इसमें कोई एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर्स नहीं होता है, मतलब कोई भी जहरीला पदार्थ नहीं होता है। सिर्फ अफ्लाटॉक्सिन को अगर हम कंट्रोल कर पाए अपने ड्राइंग प्रोसेस से, तो ये बहुत ही एक उत्तम खल होगी पशुओं के पॉइंट ऑफ व्यू से। और अगर हम प्रोडक्शन की बात करें, अब मैं फॉर एग्जांपल आपको बताता हूं कि अगर हमने पाँच किलो राइस, मतलब पाँच किलो चावल से अगर या गेहूं से हमने यूज़ किया, तो हमारी जो एथेनॉल बनेगी वो बनेगी एक किलो, राइट। वही कंपैरिजन में अगर हमने तीन किलो यूज़ किया ना मक्का, तो हमारी एथेनॉल बनेगी एक किलो, राइट। तो इस वाइज मतलब एथेनॉल के प्रोडक्शन के वाइज भी जो मक्के की जो लगेगी लागत लगेगी वो कम लगेगी। तो फ्यूचर पर्सपेक्ट आप देख सकते हो कि मक्के वाले DDGS बहुत आने वाले हैं। तो DDGS एक मेन प्रोटीन इंग्रेडिएंट रहेगा अगर कोई भी एनिमल की फीड की मैन्युफैक्चरिंग होगी, खास करके डेयरी फार्मिंग में या स्मॉल रूमिनेंट्स जैसे भेड़ बकरियों में भी अगर हम बात करें तो DDGS एक प्राइमरी प्रोटीन सोर्स रहेगा, क्योंकि इसकी प्रोफाइलिंग भी बड़ी अच्छी है और एनिमल की ओवरऑल ग्रोथ के लिए भी ये अच्छा प्रोटीन का स्रोत है। अब मैं आपको बात बताता हूँ कि हम इसको यूज़ कितना कर सकते हैं। प्राइमरली अगर मैं आपको बताऊँ तो अपने रूमिनेंट्स में केस में, राइट, भेड़ बकरियों में या हमारे बफलो में, काओ में, राइट, तो इनमें हम जो यूज़ कर सकते हैं इसको बीस प्रतिशत ही यूज़ कर सकते हैं। इनफैक्ट 25 तक यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा हम यूज़ नहीं कर सकते। उससे ज़्यादा यूज़ करने का रीज़न ये नहीं है कि उसमें उल्ली होती है, उससे ज़्यादा यूज़ करने का जो रीज़न वो ये है कि इसमें पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं जो एनिमल के लिए इतने अच्छे नहीं होते।
अगर हम 20-25 तक यूज़ करें तो इसका बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। कुछ स्टडीज़ भी हुई है कि अगर हमने 20-25 तक यूज़ किया तो दूध का प्रोडक्शन बहुत बढ़ा है, राइट। और अगर उससे हम ज़्यादा यूज़ करेंगे तो दूध प्रोडक्शन स्टेबल रहेगा, उतना नहीं बढ़ेगा, राइट। तो अगर आपके दिमाग में ये एक एक परसेप्शन बनी पड़ी है जो मोस्टली हम सभी farmers के बीच में है, बहुत फीड इंडस्ट्री वाले भी इसको यूज़ करते हैं कि DDGS में मतलब आप मत डालो क्योंकि इससे मैस्टाइटिस आ जाएगी, क्योंकि इसमें उल्ली होती है, तो ये आप दिमाग से निकाल दो, क्योंकि अगर ड्राइड फॉर्म में if we get DDGS तो ये बहुत अच्छा प्रोटीन का स्रोत होगा और इसमें अगर मॉइस्चर लेवल ही नहीं होगा तो अफ्लाटॉक्सिन का मतलब ही नहीं। और सेकंड इंपॉर्टेंट बात तो आपको मैंने ऑलरेडी बता दी कि इसमें कोई एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर है ही नहीं, तो हम कैसे बोल सकते हैं कि ये एनिमल के ठीक नहीं है। इनफैक्ट जब नॉर्मली मैं अब मैं देख रहा हूँ कि अब सर्दियों का मौसम आने वाला है तो लोग कॉटन सीड का बहुत यूज़ कर रहे हैं, कॉटन सीड केक्स का, राइट, खलों का। तो उसमें तो इनफैक्ट सबसे एक प्राइमरली जो सबसे खतरनाक वाला जो एंटी न्यूट्रिशन फैक्टर है गॉसिपल, वो होता है, लेकिन फार्मर उसको इतने अच्छे से यूज़ कर रहे हैं। इसमें तो कुछ ऐसा है भी नहीं। मेरी कमिंग वीडियो में मैं उस पर भी चर्चा करूंगा, लेकिन फिलहाल मैं आप सभी के लिए यही बताना चाहता हूँ कि आप DDGS को निश्चिंत रूप में यूज़ कर सकते हो। बस उसकी क्वालिटी का पैरामीटर्स मैंने आपको बता ही दिए, वो लुक वाइज कैसा होगा वो भी मैंने आपको बता दिया। ड्राइड फॉर्म में यूज़ कर सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ऐसे ही साइंटिफिक टिप्स लेने के लिए do reach out my channel, that is doctor Charandeep, और मैं मिलूंगा आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then नमस्कार।